ये सब बेफालतू का मजाक कर रहे हैं मुख्यमंत्री महोदय, उनको नहीं करना है तो स्पष्ट तौर पे कह दीजिए। 2024 में आएंगे मुख्यमंत्री महोदय, तब हम लोग भी कहेंगे भाई मामला अटक जाएगा, हम लोग वोट नहीं देंगे। करना तो यहीं को होगा। हर पाँच साल बाद बैट जनता के पाले में आती है, तो जनता भी तय करेगी कि चौका मारेगी कि छक्का मारेगी कि बाउंड्री पार करेगी कि विकेट।
नमस्कार, मैं हूं राशिका बजाज और आप देख रहे हैं GN bharat. अभी हमारे साथ मौजूद हैं तीर्थनाथ जी। आइए इनसे जानते हैं कि मुख्यमंत्री जी ने तो बड़ा बयान दे दिया कि 1932 खतियान लागू नहीं करेंगे, क्या कहिएगा?
मुख्यमंत्री महोदय ने कहा कि नियोजन नीति 1932 के आधार पर नहीं हो सकती है, क्योंकि कोर्ट चला जाएगा मामला। हम आपके माध्यम से मुख्यमंत्री महोदय को कहना चाहते हैं कि भाई आप कर तो दीजिए, कोर्ट का मामला हम लोग देख लेंगे, आपको करने में क्या आपत्ति है? जब आप कर रहे थे, जब आप कर रहे थे घोषणा या फिर जब आपका मैनिफेस्टो आ रहा था तो उसमें तो इस बात का जिक्र नहीं था कि कोर्ट क्या करता है फिर देखेंगे। ये सब बेफालतू का मजाक कर रहे हैं मुख्यमंत्री महोदय, उनको नहीं करना है तो स्पष्ट तौर पे कह दीजिए। इसकी इस इस अगर मुख्यमंत्री महोदय इस पूरे मामले पर सही तरीके से काम नहीं करते हैं, 2024 में आएंगे मुख्यमंत्री महोदय, तब हम लोग भी कहेंगे भाई मामला अटक जाएगा, हम लोग वोट नहीं देंगे। करना तो यहीं को होगा। देखिए मामला ये है कि ये हम लोगों ने बनाई ये सरकार है, ये मुद्दे भी हमारे हैं, तो समाधान तो इनको ही करना होगा। इनसे ही लड़ेंगे और इनसे ही एक खतियान आधारित स्थानीयता और नियोजन नीति तय करवाएंगे हम लोग, चाहे इसके लिए कितना कड़ा संघर्ष क्यों ना करें।
आपको अभी भी आस है कि मुख्यमंत्री जी 1932 खतियान लागू करेंगे?
आज थोड़े हमारे संघर्ष पर हमको विश्वास है, जो झारखंडी भाषा संघर्ष समिति और जो झारखंडी लोग, जो पूरा जनसैलाब निकला है इस पूरे मामले पर, तो उस संघर्ष की जीत होगी, मुझे इस पर विश्वास है।
झारखंड की आकांक्षाओं पर इतने जो बेरोजगार लोग हैं, इतने जो बेरोजगार युवक हैं, उस पर उन्होंने कह दिया है कि हमने तो नौकरी देने की बात कही नहीं थी, हमने तो रोजगार देने की बात कही थी। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए नेताओं का एक काम बड़ा अच्छा है कि वो चुनाव से पहले कुछ कहते हैं और चुनाव के बाद कुछ कहते हैं। मुख्यमंत्री महोदय के कई ऐसे वीडियोज़ हैं जब वो चुनावी मंचों से कह रहे थे कि पाँच लाख नौकरी देंगे, उनके मैनिफेस्टो में लिखा था पाँच लाख नौकरी देंगे, अब वो उसको रोज़गार स्वरोज़गार की बात कर रहे हैं। तो देखिए ऐसा है मुख्यमंत्री महोदय कि आप भले ही भूल गए होंगे अपना चुनावी वादा, पर हम लोग उस चुनावी वादे को याद रखे हैं। आप नहीं दीजिए वो अलग इशू है, लेकिन कम से कम वादों से मुखरिए तो नहीं। चुनाव आएगा फिर से, फिर से आप सड़क पर होंगे। अभी तो आप सदन में हैं, लेकिन चुनाव के दौरान मुख्यमंत्री भी सड़क पर होंगे और वो हाथ जोड़ जोड़ के वोट मांगेंगे। तब हम सवाल उनसे ये करेंगे कि भाई हम लोगों ने भी क्या वादा किया था, आपने क्या वादा किया था। मुख्यमंत्री जो जो भी थोड़ा उनका वो रवैया है ढुलमुल सा, वो जो पलट रहे हैं अपने वादों से, चुनाव के समय हम लोग भी सोचेंगे मुख्यमंत्री के बारे में।
जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बैटिंग कर रहे थे तो उन्होंने कहा था कि छक्का भी हम ही मारेंगे और चौका भी हम ही मारेंगे।
हाँ तो भाई, अगर जब जनता के पाले में बैट आएगी ना, हर पाँच साल बाद बैट जनता के पाले में आती है, तो जनता भी तय करेगी कि चौका मारेगी कि छक्का मारेगी कि बाउंड्री पार करेगी कि विकेट रहने देगी या जो भी हो। ये सब बेफालतू का एक बयान है। जनता स्पष्ट तौर पे, मुख्यमंत्री मुझे लगता है कि ज़्यादा ही आरएसएस के पाले में चले गए हैं या आरएसएस आइडियोलॉजी को ज़्यादा समझ रहे हैं या मोदी जी को फॉलो करने लगे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुझे लगता है कि मोदी जी को फॉलो कर रहे हैं। इसलिए मोदी जी जैसे जिन मुद्दों पर बात होनी चाहिए उन मुद्दों पर बात नहीं करके उल जुलूल की बातचीत करते, वैसे ही हेमंत सोरेन जो मुख्य मुद्दा है उस मुद्दे पर बात नहीं करके कभी बैटिंग बॉलिंग ये वो उस पर बात करते हैं। स्पष्ट तौर पर जो आपका चुनावी घोषणा पत्र में जो वादा लिखा हुआ था, हम तो वही बात कर रहे हैं। मैंने कहा कि ये हम लोगों ने बनाई सरकार है, ये हमारे लोग हैं, तो हमें हमारा मुद्दा भी मनवाना ही होगा और हर हाल में मनवाएंगे। मुख्यमंत्री क्या कहते हैं क्या नहीं, इनका फिर कुछ दिन बाद बयान बदल जाए कि हम ऐसे नहीं ऐसे बोले थे। तो मुख्यमंत्री के बातों से फ़र्क नहीं पड़ता। हमारा जो मुद्दा है खतियान आधारित स्थानीयता, वो हम लोग लेके रहेंगे। झारखंडी उसके लिए संघर्ष कर रहा है, चाहे वो संघर्ष का तरीका चाहे कितना भी कठिन क्यों ना हो, चाहे संघर्ष के तरीके को बदलना क्यों ना पड़े, पर संघर्ष करें।
क्या कदम उठाइएगा?
आ, अभी मीटिंग का दौर चल रहा है, लगातार सभाएं हो रही हैं और जो भी साथी जहां संघर्ष कर रहे हैं, एक डेलीगेट्स हम लोग तय कर रहे हैं कि हम लोग बैठेंगे। झारखंडी भाषा संघर्ष समिति तय करेगी कि क्या करना है, हम लोग बैठ के इस पर बात करें। लेकिन जो भी होगा झारखंड के भविष्य के लिए, झारखंडियों के भविष्य के लिए बेहतर।
तो आपने तीर्थनाथ जी को सुना कि इनका अगला कदम क्या रहेगा। ये ऐसे ही संघर्ष करते रहेंगे जब तक बत्तीस खतियान लागू नहीं होगा। GN bharat के लिए रांची से वीडियो जर्नलिस्ट सोनू पांडे के साथ मैं राशिका बजाज।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।